Molar heat of vaporisation के बारे में बात करते हैं जी। हम क्या कह रहे हैं, अब हमने आ, क्या करना है जी, वेपर्स में कन्वर्ट करना है किसी भी लिक्विड हमारे पास अगर स्टेट वाली कोई भी हमारे पास जो है वो सब्सटेंस अवेलेबल है, उसको हम जो है हीट प्रोवाइड करेंगे और उसके वन मोल ऑफ लिक्विड को हम चेंज करेंगे वन मोल ऑफ स्टीम में या one mole of gas state में, ठीक है। हम यहाँ पर देख लेते हैं, जिस तरह वाटर की टिपिकली हम एग्जांपल अगर ले लें तो हमारे पास क्या है जी, हम कहते हैं हमारे पास एच टू ओ है, ठीक है, एच टू ओ हमने ले लिया और इसकी कौन सी स्टेट ले ली हमने, लिक्विड स्टेट ले ली। अब इसको लिक्विड फॉर्म से हम क्या कर रहे हैं जी, कन्वर्ट करते हैं और किस पॉइंट में हम कन्वर्ट करेंगे, जो इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट पे हम कहते हैं हमें बॉइलिंग पॉइंट जब मिल जाता है, यानी कि हम इतनी हीट प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पर मैं लिखती हूँ बॉइलिंग पॉइंट, और बॉइलिंग पॉइंट इसका क्या होता है, जब वाटर को हम क्या करते हैं जी, हम बॉयल करते हैं तो हमें कितना देना पड़ता है, हंड्रेड डिग्री सी, ठीक है, हंड्रेड डिग्री सी लिख सकते हैं, या फिर हम इसको किस तरह से लिखते हैं जी, three seventy three, three seventy three point one five kelvin, kelvin की फॉर्म में भी मैंने इसको लिख दिया, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है क्या है, इसका बॉइलिंग पॉइंट पे हमने जो है लिक्विड स्टेट से इसको किस में कन्वर्ट कर लेना है, हमने इसकी वेपर स्टेट में चले जाना है, ठीक है। वेपर स्टेट में जब हम जाएंगे तो गैसियस स्टेट ऑब्वियसली हमारे पास इसके वेपर्स बन जाएंगे या इसके जो है वो गैस फॉर्म में हमें मिल जाएगी। तो इसको हमने कहा कि ये हमारे पास सिंपल वाटर है, लिक्विड, ठीक है, वाटर है, और ये क्या बन जाएगी हमारे पास, स्टीम बन जाएगी, ठीक है, स्टीम आ जाएगी, ठीक है। अब क्या किया है हमने, इसकी बिल्कुल ही हमने एनर्जी को चेंज किया है, यानी कि पहले इसमें हमारे पास क्या थी, क्या थी कि सब्सटेंस थोड़े थोड़े इस तरह से, या मॉलिक्यूल्स, सॉरी अगर वाटर के केस में हम ले रहे हैं तो मॉलिक्यूल्स हमारे पास थोड़े थोड़े क्लोज थे, लेकिन स्टीम के केस में तो हमारे पास क्या होगा, मॉलिक्यूल्स इतने इतने दूर चले जाएंगे, ठीक है। तो इनके डिस्टेंस आपस में बढ़ गया है, इनकी एनर्जी का भी डिफरेंस आ गया है, यानी कि इसमें काइनेटिक एनर्जी हमारे पास कम होगी, ठीक है, जबकि पोटेंशियल एनर्जी इसमें ज्यादा होगी, पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है, ठीक है, हमारे पास पोजीशन की एनर्जी की वजह से, पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसको हम पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी हमारे पास बहुत बहुत ज्यादा हो गई है, जबकि पोटेंशियल एनर्जी जो है वो हमारे पास क्या होगी, बहुत कम हो जाएगी, ठीक है। तो इसको मैं छोटे से एक डाउन एरो से रिप्रेजेंट कर रही हूँ और इसमें हम मैं दिखा रही हूँ कि काइनेटिक एनर्जी भी इसमें इक्विवेलेंट है और इतनी ही हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी भी है, जबकि इसमें काइनेटिक एनर्जी हमारे पास बहुत ज्यादा एरो से रिप्रेजेंट कर रही हूँ कि यानी कि इंक्रीज कर गई बहुत ज्यादा। क्यों? क्योंकि जैसे ही वो दूर दूर हुए हैं तो हरकत की एनर्जी उनमें ज्यादा होगी, ज्यादा मूव कर रहे हैं इधर उधर, तो यही वजह है कि इनमें एनर्जी भी ज्यादा आ गई है। अब एनर्जी किस तरह से ज्यादा आई है, हमें हीट, हमने हीट प्रोवाइड की है तो तभी तो ज्यादा आई है ना, हमने हीट उसको प्रोवाइड की है, तो उसी को हम कहते हैं कि वो वाली एनर्जी जो या वो वाली हीट जो हम प्रोवाइड करते हैं एक वन मोल ऑफ सब्सटेंस जो भी हमारे पास होता है उसकी लिक्विड स्टेट से उसको कन्वर्ट करते हैं one mole of gaseous state में, तो उसको हम कहते हैं Molar heat of Vaporisation, यानी कि वेपर स्टेट में वो चला गया। तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे, सिंबल इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, डेल्टा यानी कि डिफरेंस के लिए, और फिर एच, और फिर उसके बाद वी हमने क्या लिखा है जी, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर हमने सबस्क्रिप्ट में लिखा है, ठीक है, यहाँ पर साइड पे हम यूं करके लिख देते हैं, ठीक है, और इस तरह से जो हम लिखेंगे इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास प्लस, यानी कि ऐड करना पड़ रही है ना, forty point seven kilo joule per mole, ठीक है। तो हमारे पास वन मोलर सब्सटेंस जो भी लिक्विड स्टेट में होते हैं, ठीक है, उनके बॉइलिंग पॉइंट पे हम हीट प्रोवाइड करते हैं, उतनी उनके बॉइलिंग पॉइंट पे जब वो हमारे पास क्या होती हैं जी, इतनी एनर्जी हमें देना पड़ती है कि वो अपने गैसियस स्टेट में या वेपर स्टेट में चले जाएं, तो उनको हम क्या, उस एनर्जी को या उस हीट को हम बेसिकली क्या कहते हैं, अमाउंट ऑफ हीट वो वाली जो हम कन्वर्ट करते हैं जी वन मोल ऑफ लिक्विड से उसके वन मोल ऑफ वेपर्स में, और कब जी, जब उसका बॉइलिंग पॉइंट हमें जो है अवेलेबल होता है, एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट हम कहते हैं, तो उसको हम कहते हैं कि Molar heat of Vaporisation है, यानी कि वन मोल हमने क्या किया, वन मोल सब्सटेंस को चेंज किया उसकी लिक्विड स्टेट से उसकी गैस स्टेट में, ठीक है। और यहाँ पर हमने जो है देख लिया कि हमारे पास उसका बॉइलिंग पॉइंट, जिस तरह हमने वाटर का केस डिस्कस किया तो यहाँ पर हमने वाटर के केस के लिए उसका बॉइलिंग पॉइंट भी देख लिया और इस तरह से उसको डिग्री सी में और केल्विन में दोनों में मेंशन कर दिया, और इनमें जो एनर्जीज का डिफरेंस होता है वो भी हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। तो वाटर के लिए हमारे पास डेल्टा एच वी जो हम रिप्रेजेंट करते हैं वो कितनी आ जाती है जी, forty point seven kilo joule per mole, molar heat of vaporisation है। और इस तरह से हमने देखा कि ये है हमारे पास Molar heat of Vaporisation.